हेलो फ्रेंड्स, सबका दिन मंगलमय हो। Happy Cooking Moments में आज हमने अचार बनाया है जिसमें कोई vinegar नहीं, कोई Preservative केमिकल या colour नहीं डाला है, लेकिन फिर भी ये सालों साल चलेगा और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। अपने देसी स्टाइल का अचार है। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, लाइक शेयर एंड कमेंट्स भी करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं अचार कैसे बनाया है। ये लगभग हमने तीन दिन के बाद की ये फ़ोटो ली हुई है। तो aamkaachaar बना रहे हैं तो उसके लिए मैंने एक किलो आम लिया है। कच्चे आम लेने हमें और fresh आम लेने हैं, और घाव लगा हो आम, चोट लगी हो, वो वाले आम हम नहीं लेने हैं। तो आम को मैंने धुल लिया था और इसको अब हम बढ़िया से पोंछ लेंगे, जिससे कि जो डस्ट अगर थोड़ी बहुत हो तो वो निकल जाए। अब चलिए इस, इसको काट लेते हैं। तो पहले जो इसकी जो डंडी होती है उसको निकाल देंगे, फिर आम को हम दो फाकों में काटेंगे। ये आम में थोड़ा सा गुठली के पास काला हो गया है, तो अगर कुछ ऐसा रहा तो इसको हम निकाल देंगे या खुरच के निकाल देंगे या काट के अलग कर देंगे। तो दो फाकों में काटने के बाद इसके चूँकि आम बड़े हैं तो इसके हम तीन फाके, तीन लंबे फाके कर लेंगे और फिर उसके बाद इसको छोटे-छोटे चौकोर टुकड़ों में काट लेंगे। साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। तो मैं इस साइज़ के टुकड़े काट रही हूँ। तो आम को हमने काट लिया है। अब इसको एक कांच के बर्तन में ले लिया है, डाला है हींग, हल्दी और नमक डालेंगे। नमक ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि नमक ही हमारा Preservative का काम करेगा। हम इसमें कोई vinegar या Preservative colour कुछ भी नहीं ऐड करने वाले हैं। इन सबको बढ़िया से मिक्स करके हम धूप में रख देंगे और जो थोड़ा बहुत ये मॉइस्चर छोड़ेगा नमक डालने के बाद वो धूप में सूखता जाएगा। तो लगभग चार छः घंटे के लिए हमें तेज़ धूप में रख देना है। बीच-बीच में एक दो बार चलाएँगे भी, मिक्स करेंगे जब तक आम हमारा धूप में रखा है। चलिए मसाले देख लेते हैं। मेथी है, धनिया जीरा है, सरसों है। सारे मसालों को हम थोड़ा सा हल्का सा भून करके फिर ठंडा करके पीसेंगे। सौंफ है, कलौंजी है और ये अजवाइन है। तो चलिए एक कढ़ाई चढ़ाएँगे, बिना तेल के ऐसे ही सूखे मसालों को रोस्ट कर लेंगे। मेथी, सरसों, धनिया जीरा डाल दिया है। दो मिनट भुनने के बाद फिर सौंफ और कलौंजी और अजवाइन डाल दी है। सारों को दो मिनट और भून लेंगे। मैंने मिर्ची साबुत नहीं ली है क्योंकि मैं कश्मीरी मिर्च और Chilli flakes ऐड करने वाली हूँ।
और काश्मीरी मिर्च है। तो पीसने के पहले हम चिली फ्लेक्स और काश्मीरी मिर्च ऐड करेंगे। तो मसाला हमारा हो गया है तो उसको निकाल लेते हैं। चिली फ्लेक्स और काश्मीरी मिर्च हमने डाल दी है। ये भुने हुए मसालों में थोड़ा सा राई डाल रही हूँ। बहुत थोड़ा सा राई डाला है और इसको हम अब दरदरा सा पीस लेंगे। तो मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। अब मेरा अचार दिन भर सूख गया है। देखिए थोड़ा सा मुरझा भी गया है और पानी भी इसमें अब नहीं है। अगर पानी हो तो उस समय आप पंखे के नीचे रख दें खोल करके, जिससे कि पानी पूरा इवापोरेट हो जाए। तो एक बार से फिर से बढ़िया से चला लेते हैं और जो मसाले हमने भुने थे उसको ग्राइंड कर लिया था। इन आम के टुकड़ों पे हम उसको फैला देंगे बढ़िया से फिर मिला लेंगे इसको। अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम तेल गरम करके इसके ऊपर पोर करेंगे। जैसा कि हमने बताया कि इसमें हम कोई Preservative नहीं डालने वाले हैं तो तेल और नमक यही प्रिजर्वेशन का काम करेगा और ये अचार आपका सालों साल चलेगा। अगर आप इसमें गीली चम्मच या गीला हाथ ना लगाएँ, अगर मॉइस्चर ना जाने दें, ढक्कन बढ़िया से बंद करें तो ये हमेशा चलेगा। तो ये तेल मैंने गरम कर लिया था, इसमें थोड़ा सा हींग और ऐड किया है और तेल गरम करने के बाद थोड़ा सा हल्का सा ठंडा दो मिनट करके तभी हींग डालें, नहीं तो फिर वो हींग जल जाएगी। और फिर इस तेल को, हींग वाले तेल को अचार के ऊपर डाल करके बढ़िया से सब मिक्स कर देंगे। और अभी अचार हमारा तैयार नहीं हुआ है, अभी धूप में इसे और रखना है। वैसे खाने लायक तो दो दिन में आराम से हो जाता है, लेकिन कम से कम हफ्ते भर धूप में रखिए तो ज़्यादा बढ़िया है। तो मैंने एक शीशी में, एक बॉटल में भर ली है और तेल हम लगभग आधा से थोड़ा ज़्यादा रखेंगे, पूरा फुल नहीं करेंगे, क्योंकि धूप में अगर आप रखेंगे तो फिर ये तेल का लेवल बढ़ता है तो फिर वो लीक होने लग, ऊपर से वो ओवरफ्लो होने लग जाएगा। कुछ बच गया था तो मैंने एक कांच के बाउल में ले डाल दिया है और देखिए देखने से बिना कलर डाले ही कितना बढ़िया सा कलर आया है अचार का। तो ये दो दिन के बाद चेक कर लेते हैं। थोड़ा सा देखिए ले aamkaachaar थोड़ा सा कम हुआ है शीशी में और ये सॉफ्ट भी हो गया है, ऊपर से ये ग्रीन ग्रीन सा भी दिख रहा है। तो इसको हम दो चार दिन और धूप में डालेंगे बीच बीच में, लेकिन डेली हमें इसे हल्का सा चम्मच की जो डंडी होती है बैक, तो उससे मिलाते रहेंगे। तो अचार देखिए देखने में कितना बढ़िया लग रहा है और खाने में उससे भी अच्छा है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। बस ध्यान रखिएगा कि पानी वाला हाथ या पानी मॉइस्चर इसमें ना पहुँचे।